Hello, a very good morning to all of you. Welcome to my channel NG Medicals. In this video we are going to see the pathogenesis of thyroid cancer. तो ये है हमारी थायराइड ग्लैंड जो कि हमारी नेक के पास होती है, ठीक है। मेनली इसके बहुत सारे फंक्शन हैं, हमारी बॉडी के मेटाबॉलिज्म को मेंटेन करके रखना, वेट को मेंटेन करके रखना, ठीक है, और मेंटल हेल्थ के लिए, और बहुत सारे मल्टीपल फंक्शंस हैं, ठीक है। तो नॉर्मली इसके अंदर कैंसर क्यों हो रहा है वो हम यहाँ पे देखेंगे। तो कोई भी ईटियोलॉजी, चाहे वो जीन म्यूटेशन हो या फैमिली, पुरानी फैमिली हिस्ट्री हो, प्रीवियस हिस्ट्री हो, या हार्मोनल चेंजेस की वजह से कोई ना कोई ऐसी प्रॉब्लम की वजह से कहीं ना कहीं, अ, अल्टीमेटली सेल्स पे इफेक्ट आ रहा है, ठीक है। तो कौन से सेल्स पे यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है? हमारे, हमारे थायराइड के सेल्स पे प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। मान लो एक मेन कॉज ले लेते हैं जीन म्यूटेशन। तो कौन-कौन से जीन ऐसे हैं जो कि म्यूटेटेड हो रहे हैं ये देख लेते हैं। B R A F and RAS, जो कि हमारे नॉर्मली ऑन्कोजीन्स होते हैं। ये ऑन्कोजीन्स हमेशा सप्रेस रहते हैं। देखो हमारा जो ये डीएनए है, ये देखो ये हमारा डीएनए है, ठीक है। तो ये डीएनए ये एक तरह का हमारा जेनेटिक मटेरियल है। अब ये डीएनए छोटे-छोटे जीन से मिलके बना हुआ है। ये एक छोटा जीन अलग है, ये एक छोटा जीन अलग है, ये एक छोटा जीन अलग है, ये एक छोटा जीन अलग है। तो ऐसे मल्टीपल जीन से मिलके हमारा डीएनए बना होता है, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारे जीन होते हैं, चाहे वो, अ, ज-, अ, मतलब अच्छे जीन हो, चाहे वो मतलब ऐसे जीन हो जो कि हमें हार्म भी कर सकते हैं। तो ऐसे मल्टीपल जीन से हमारा डीएनए बना होता है। तो कहीं ना कहीं अगर जीन में कोई चेंजेस आएंगे तो हो सकता है ऐसे जीन एक्टिवेट हो जाएं जो कि हमारी बॉडी के लिए हार्मफुल हैं, और ऐसे जीन डीएक्टिवेटेड हो जाएं जो कि हमारी बॉडी के लिए यूज़फुल है, ठीक है। तो वही चीज़ मैं आपको बता रही हूँ कि ऐसे जीन जो कि ऑन्को जीन्स थे, जो कि ट्यूमर कॉज करने के लिए केपेबल थे, वो पहले नॉर्मली सप्रेस रहते हैं, ठीक है। जीन म्यूटेशन की वजह से, जीन में चेंजेस की वजह से कहीं ना कहीं अगर वो एक्टिवेट हो गए तो प्रॉब्लम क्या होगी, यहाँ पे ट्यूमर फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। दूसरे ऐसे जीन जैसे कि T, T P fifty three और पी टी ए एन, ठीक है, ये एक तरह के ट्यूमर सप्रेशन जीन है कि मान लो कहीं पे एबनॉर्मल ग्रोथ होना स्टार्ट हुई है तो ये क्या करेंगे, ये उसको सप्रेस करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। मान लो इनके अंदर चेंजेस आते हैं और ये डीएक्टिवेट हो जाते हैं किसी रीज़न की वजह से, जीन म्यूटेशन की वजह से, तो कहीं ना कहीं जो ग्रोथ स्टार्ट हुई थी वो इस ग्रोथ को रोक नहीं पाएंगे, fail to suppress the growing tumour. जब fail to suppress the growing tumour हो जाएगा तो कैंसर हमेशा कॉज हो ही जाएगा, ठीक है। तो एक सिंपल सी नॉर्मल सी, अ, थायराइड, अ, ग्लैंड की वो थी आपकी पैथोजेनेसिस। बस आपको जीन के नाम याद रखने हैं कि कौन से जीन की वजह से क्या प्रॉब्लम हो रही है, एंड आपकी पैथोजेनेसिस तैयार हो जाएगी। इसके अलावा ज़रूरी नहीं है कि दोनों तरफ प्रॉब्लम आए, हो सकता है ये एक्टिवेट हो जाए और ये हम ये नॉर्मल काम कर रहे हों, तो अगर ये नॉर्मली एक्टिवेट होंगे तो हो सकता है बिनाइन ट्यूमर की प्रॉब्लम आ जाए।
और मान लो ट्यूमर सप्रेशन जीन डीएक्टिवेट हो गए तो यहाँ पे मैलिग्नेंट ट्यूमर की प्रॉब्लम आ सकती है। Thank you so much, have a nice day. और आप बस इसके नोट्स देख लो।